ओम नमो भगवते वासुदेवाय। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल भक्ति ज्ञान में। दोस्तों, आज मैं आपको अग्नि पुराण की कथा सुना रहा हूँ। दोस्तों, पिछली कथा में हमने वर्णन किया था कश्यप आदि के वंश का वर्णन। आज की कथा में हम वर्णन करेंगे सर्ग का वर्णन। अग्निदेव कहते हैं, मुने, प्रकृति से पहले महतत्व की सृष्टि हुई, इसे ब्रह्म सर्ग समझना चाहिए। दूसरी तन्मात्राओं की सृष्टि हुई, इसे भूत सर्ग कहा गया है। तीसरी वैकारिक सृष्टि है, इसे इंद्रियक सर्ग कहते हैं। इस प्रकार यह बुद्धि पूर्वक प्रकट हुआ प्राकृतिक सर्ग तीन प्रकार का है। चौथे प्रकार की सृष्टि को मुख्य सर्ग कहते हैं। मुख्य नाम है स्थावरों, वृक्ष, पर्वत आदि का जो त्रियक स्त्रोता कहा गया है, अर्थात जिससे पशु पक्षियों की उत्पत्ति हुई है, वह तिर्यक योग्य सर्ग पांचवा है। और स्त्रोताओं की सृष्टि को देव सर्ग कहते हैं। यह छठा सर्ग है। इसके पश्चात अर्वाक स्त्रोताओं की सृष्टि हुई, यही सातवां मानव सर्ग है। आठवां अनुग्रह सर्ग है, जो सात्विक और तामस भी है। ये अंत वाले पांच वैकृत सर्ग हैं और आरंभ के तीन प्राकृतिक सर्ग कहे गए हैं। प्राकृत और वैकृत सर्ग तथा नवे प्रकार का कौमार सर्ग, ये कुल नौ सर्ग ब्रह्मा जी से प्रकट हुए, जो इस जगत के मूल कारण हैं। ख्याति आदि दक्ष कन्याओं से भृगु आदि महर्षियों ने ब्याह किया। कुछ लोग नित्य, नैमित्तिक और प्राकृतिक इस भेद से तीन प्रकार की सृष्टि मानते हैं। जो प्रतिदिन होने वाले अवान्तर प्रलय से प्रतिदिन जन्म लेते रहते हैं, वह नित्य सर्ग कहा गया है। भृगु से उनकी पत्नी ख्याति ने धाता विधाता नामक दो देवताओं को जन्म दिया तथा लक्ष्मी नाम की कन्या भी उत्पन्न की, जो भगवान विष्णु की पत्नी हुई। इंद्र ने अपने अभ्युदय के लिए इन्हीं का स्तवन किया था। धाता और विधाता के क्रमशः प्राण और मृकंडु नामक दो पुत्र हुए। मृकंडु से मार्कंडे का जन्म हुआ। उनसे वेद सिरा उत्पन्न हुए। मरीचि के संभूति के गर्भ से पौर्णमास नामक पुत्र हुआ और अंगिरा के स्मृति के गर्भ से अनेक पुत्र तथा सिनी बाली, कुहू, राका और अनुमति नामक चार कन्याएं हुई। अत्रि के अंश से अनुसुईया ने सोम, दुर्वासा और दत्तात्रेय नामक पुत्रों को जन्म दिया। इनमें दत्तात्रेय महान योगी थे। पुलस्त मुनि की पत्नी प्रीति के गर्भ से दत्तोली नामक पुत्र उत्पन्न हुआ। पुलह से क्षमा के गर्भ से सहिष्णु एवं सर्वपादिक का जन्म हुआ। क्रतु के सन्नति से बालखिल्य नामक साठ हजार पुत्र उत्पन्न हुए, जो अंगूठे के पोरुओं के बराबर और महान तेजस्वी थे। वशिष्ठ से ऊर्जा के गर्भ से राजा गात्र, ऊर्ध्वबाहु, सबन, अनघ, शुक्र और सुतपा ये सात ऋषि प्रकट हुए। स्वाहा एवं अग्नि से पावक, पवमान और शुचि नामक पुत्र हुए। इसी प्रकार अज से अग्निस्वात, बहिर्षद, अनग्नि एवं साग्री पितर हुए। पितरों से स्वधा के गर्भ से मेना और वैधारिणी नामक दो कन्याएं हुई। अधर्म की पत्नी हिंसा हुई। उन दोनों से अमृत नामक पुत्र और निकृति नाम वाली कन्या की उत्पत्ति हुई। इन दोनों ने परस्पर विवाह किया और इनसे भय तथा नरक का जन्म हुआ। क्रमश माया और वेदना इनकी पत्नियां हुई। इनमें से माया ने भय के संपर्क से समस्त प्राणियों के प्राण लेने वाले मृत्यु को जन्म दिया और वेदना ने नरक के संयोग से दुख नामक पुत्र उत्पन्न किया। इसके पश्चात मृत्यु से व्याधि, जरा, शोक, तृष्णा और क्रोध की उत्पत्ति हुई। ब्रह्मा जी से एक रोता हुआ पुत्र हुआ, जो रुदन करने के कारण रुद्र नाम से प्रसिद्ध हुआ। तथा हे द्विज, उन पिता में ब्रह्मा जी ने उसे भव, सर्व, ईशान, पशुपति, भीम, उग्र और महादेव आदि नामों से पुकारा। रुद्र की पत्नी सती ने अपने पिता दक्ष पर कोप करने के कारण देह त्याग किया और हिमवान की कन्या रूप में प्रकट होकर पुनः वे शंकर जी की ही धर्म पत्नी हुई। किसी समय नारद जी ने ऋषियों के प्रति विष्णु आदि देवताओं की पूजा का विधान बतलाया था। स्नान आदि पूर्वक की जाने वाली उन पूजाओं का विधिवत अनुष्ठान करके स्वयंभू मनु आदि ने भोग और मोक्ष दोनों प्राप्त किए थे। अग्नि पुराण इक्कीसवां अध्याय। आइए सुनते हैं विष्णु आदि देवताओं की सामान्य पूजा का विधान। नारद जी बोले, अब मैं विष्णु आदि देवताओं की सामान्य पूजा का वर्णन करता हूँ तथा समस्त कामनाओं को देने वाले पूजा संबंधी मंत्रों को भी बतलाता हूँ। भगवान विष्णु के पूजन में सर्वप्रथम परिवार सहित भगवान अच्युत को नमस्कार करके पूजन आरंभ करें। इसी प्रकार पूजा मंडप के द्वादेश में क्रमशः दक्षिण वाम भाग में धाता और विधाता का तथा गंगा और यमुना का भी पूजन करें। फिर शंख निधि और पद निधि, इन दो निधियों की द्वार लक्ष्मी की, वास्तु पुरुष की तथा आधार शक्ति, कूर्म, अनंत, पृथ्वी, धर्म, ज्ञान, वैराग्य और ऐश्वर्य की पूजा करें। तदनंतर अधर्म आदि का अर्थात अधर्म, अज्ञान, अवैराग्य और अनैश्वर्य का पूजा करें तथा एक कमल की भावना करके उसके मूल नाल पद्य, केसर और कर्णिकाओं की पूजा करें। फिर ऋग्वेद आदि चारों वेदों की, सतयुग आदि युगों की, सत्व आदि गुणों की और सूर्य आदि के मंडल की पूजा करें। इसी प्रकार विमला, उत्कर्षणी, ज्ञाना, क्रिया योगा आदि जो शक्तियां हैं उनकी पूजा करें तथा प्रहली, सत्या, ईशा, अनुग्रहा, निर्मल मूर्ति, दुर्गा, सरस्वती, गण गणेश, क्षेत्रपाल और वासुदेव, संकर्षण, प्रद्युम्न, अनिरुद्ध आदि का पूजन करें। इनके बाद हृदय, सिर, चूड़ा, शिखा, वर्म, कवच, नेत्र आदि अंगों की, फिर शंख, चक्र, गदा और पद्म नाम के अस्त्रों की, श्री वत्स, कौस्तुभ एवं वनमाला की तथा लक्ष्मी, पुष्टि, गरुण और गुरुदेव की पूजा करें। तत्पश्चात इंद्र, अग्नि, यम, निरति, जल, वरुण, वायु, कुबेर, ईशान, ब्रह्मा और अनंत इन दिक्पालों की, इनके अस्त्रों की, कुमुद आदि विष्णु पार्षदों तथा द्वारपालों की और विश्वक्सेन की आवरण मंडल आदि में पूजा आदि करने से सिद्धि प्राप्त होती है। अब भगवान शिव की सामान्य पूजा बताई जाती है। इसमें पहले नंदी का पूजन करना चाहिए, फिर महाकाल का, तदंतर क्रमशः दुर्गा, यमुना, गण आदि का, वाणी, श्री गुरु, वासुदेव, आधार शक्ति आदि और धर्म आदि का अर्चन करें। फिर वामा, ज्येष्ठा, रौद्री, काली, कलविकर्णी, बलविकर्णी, बल प्रथमिनी, सर्वभूत दमनी तथा कल्याणमयी मनोन्मनी इन नौ शक्तियों का क्रम से पूजन करें। हाँ हम हाँ शिव मूर्ति नमः इस मंत्र से हृदय आदि अंग और ईशान आदि मुख सहित शिव जी की पूजा करें। होम शिवाय होम इत्यादि से केवल शिव की अर्चना करें और हम इत्यादि से ईशान आदि पांच मुखों की आराधना करें। ह्रीम गौरी नमः इससे गौरी का और गंग गणपति नमः इस मंत्र से गणपति की नाम मंत्रों से इंद्र आदि दिक्पालों की, चंड की और हृदय सिर आदि की भी पूजा करें। अब क्रमशः सूर्य की पूजा के मंत्र बताए जाते हैं। इसमें नंदी सर्वप्रथम पूजनीय है। फिर क्रमशः पिंगल, उच्चैश्रवा और अरुण की पूजा करें। तत्पश्चात प्रभूत, विमल, सोम दोनों संध्या काल, परसुख और स्कंद आदि की मध्य में पूजा करें। इसके बाद दीप्ता, सूक्ष्मा, जया, भद्रा, विभूति, विमला, अमोघा, विधुता तथा सर्वतोमुखी इन नौ शक्तियों की पूजा होनी चाहिए। तत्पश्चात ओम ब्रह्म विष्णु शिवात्मकाय सौराय पीठाय नमः इस मंत्र से सूर्य के आसन का स्पर्श और पूजन करें। फिर ओम खम खखोकलकाय नमः इस मंत्र से सूर्यदेव की मूर्ति की उद्भावना करके उसका अर्चन करें। तत्पश्चात ओम हाम ह्रीं सह सूर्याय नमः इस मंत्र से सूर्यदेव की पूजा करें। इसके बाद हृदय आदि का पूजन करें। ओम आम नमः इससे हृदय की, ओम अकार्य नमः इससे सिर की पूजा करें। इसी प्रकार अग्नि, ईश और वायु में अधिष्ठित सूर्य देव का भी पूजन करें। फिर ओम भूर्भुवस्वः ज्वलिन्ये शिखाय नमः इससे शिखा की, ओम हुं कवचाय नमः इससे कवच की, ओम भा नेत्राभ्याम नमः इससे नेत्र की और ओम रम अकर्स्त्राय नमः इससे अस्त्र की पूजा करें। इसके बाद सूर्य की शक्ति रानी संध्या की तथा उनसे प्रकट हुई छाया देवी की पूजा करें। फिर चंद्रमा, मंगल, बुध, बृहस्पति, शुक्र, शनि, राहु और केतु क्रमशः इन ग्रहों का और सूर्य के प्रचंड तेज का पूजन करें। अब संक्षेप से पूजन बतलाते हैं। देवताओं के आसन, मूर्ति, मूल, हृदय आदि अंग और परिचारक इनकी ही पूजा होती है। भगवान विष्णु के आसन का पूजन ओम श्री श्री श्रीधरो हरि ह्रीं इस मंत्र से करना चाहिए। इसी मंत्र से भगवान विष्णु की मूर्ति का भी पूजन करें। यह सर्वमूर्ति मंत्र हैं। इसी को त्रैलोक्य मोहन मंत्र भी कहते हैं। भगवान के पूजन में ओम क्लीम ऋषिकेशाय नमः, ओम हुम विष्णवे नमः इन मंत्रों का उपयोग करें। संपूर्ण दीर्घ स्वरों के द्वारा हृदय आदि की पूजा करें। जैसे ओम आ हृदय नमः इससे हृदय की, ओम ई सिर से नमः इससे सिर की, ओम ऊ शिखाय नमः इससे शिखा की, ओम एम कवचाय नमः इससे कवच की, ओम एन नेत्राभ्याम नमः इससे नेत्रों की और ओम ओम अस्त्राय नमः इससे अस्त्र की पूजा करें। पांचवी अर्थात परिचारकों की पूजा संग्राम आदि में विजय आदि देने वाली है। परिचारकों में चक्र, गदा, शंख, मुसल, खड़क, सांग, धनुष, पाश, अंकुश, श्रीवत्स, कौस्तुभ, वनमाला, श्री इस बीज से युक्त श्री महालक्ष्मी, गरुण, गुरुदेव और इंद्र आदि देवताओं का पूजन किया जाता है। इनके पूजन में प्रवण सहित नाम के आदि अक्षरों में अनुस्वार लगाकर चतुर्थी विभक्ति युक्त नाम के अंत में नमः जोड़ना चाहिए। जैसे ओम चम चक्राय नमः, ओम गम गदाय नमः इत्यादि। सरस्वती के आसन की पूजा में ओम एम दैव्ये सरस्वती नमः इस मंत्र का उपयोग करें और उनकी मूर्ति के पूजन में ओम ह्रीं दैव्ये सरस्वती नमः इस मंत्र से काम लें। हृदय आदि के लिए पूर्ववत मंत्र हैं। सरस्वती के परिचारकों में लक्ष्मी, मेधा, कला, तुष्टि, पुष्टि, गौरी, प्रभा, मति, दुर्गा, गण, गुरु और क्षेत्रपाल की पूजा करें तथा ओम गंगणपते नमः इस मंत्र से गणेश की, ओम ह्रीं गौरे नमः इस मंत्र से गौरी की, ओम श्री श्रेय नमः इससे श्री की, ओम ह्रीं त्वरिताय नमः इस मंत्र से त्वरिता की, ओम ऐं क्लीं सौ त्रिपुराय नमः इस मंत्र से त्रिपुरा की पूजा करें। इस प्रकार त्रिपुरा शब्द भी चतुर्थी विभक्त्यंत हो और अंत में नमः शब्द का प्रयोग हो। जिन देवताओं के लिए कोई विशेष मंत्र नहीं बतलाया गया है उनके नाम के आदि में प्रवण लगावे। नाम के आदि में अक्षर में अनुस्वार लगाकर उसे बीज के रूप में रखे तथा पूर्ववत नाम के अंत में चतुर्थी विभक्ति और नमः शब्द जोड़ ले। पूजन और जप में प्राय सभी मंत्र ओंकार युक्त बताए गए हैं। अंत में तिल और घी आदि से होम करें। इस प्रकार ये देवता और मंत्र धर्म, काम, अर्थ और मोक्ष चारों पुरुषार्थ देने वाले हैं। जो पूजा के इन मंत्रों का पाठ करेगा वह समस्त भोगों का उपभोग कर अंत में देवलोक को प्राप्त होगा। बोलो अग्नि पुराण की जय, बोलो विष्णु भगवान की जय।